है गाइस वेल्कम बैक तो मैं यूट्यूब चैनल दिस अंकुर शर्मा एंड यूर वाचिंग मैं अधर निव वीडियो तो प्लीज वीडियो स्टाट करने से पहले मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और अपने फ्रें अपने हमारे चैनल पर पहले वीडियो देखे होगी उस पर टू लाइक प्लस फ्यूज है बुलेट टावर कस्टम्स ने एक सीटी अंड्रेड मोडिफाई की थी उसके थीम पर यह बाइक रेडी की है पर इस बाइक का जो पेंट स्कीम है वह बिलकुल अलग है पर जो बेस अगर हम कॉंसेप्ट की बात करें तो वही उसी बाइक का कॉंसेप्ट इन्होंने इस बाइक में यूज किया है तो सबसे पहले आपको लोगों को बता दूँ कि अगर आपको कोई भी कोशन होता है तो आप कमेंट कर सकते हैं कमेंटों के मैं मुस्ली सारे कमेंट के रिपला डालता हूं और आप मेरे परस्टनल इंस्टाग्राम पर आप मुझे डार्क्ली मैसेज कर सकते हैं जो भी आपकी कोई मैं कोई बाइक मोडिफाय नहीं करता मैं बस कस्टमाइजड बाइक और कार्स की वीडियो बनाता हूं तो इस बाइक की अगर हम बात करें तो यह बाइक म सारीफ करना बनता है कुछ-कुछ लब कुछ चीश में और चीज बैटर हो सकती है जैसे मैंने उनको बता है और वह इन चीजों पर काम करेंगे बाकि एक्जोस्ट की साउंड अगर आपको सुननी है तो वीडियो में आपको एक्जोस्ट की साउंड भी मिल जाएगी एक्ज बाइक में होता है ऐसा काम करने के लिए आपको बहुत ही एक तो डेडिकेशन होनी चाहिए आपके पास टाइम भी बहुत जादा होना चाहिए और पैसा तो यह ऐसी चीजों में ऐसे प्रोजेक्ट में लगता ही है जो मेरे को ओनर ने बताया है उन्होंने बताया है कि वो इस पर अब तक 35,000 के अराउंड खर्च कर चुके हैं पर अगर कोस्ट को हम जस्टिफाइ करें अगर आप ऐसी सेम बाइक रेडी करना चाहते हैं और आपके पास कोई सीटी अंड्रेड है तो मैं इस वीडियो में आपको पूरी कोस्ट के अकॉर्डिंग डिटेल्स दूँ इस यह हैंडला आप देख रहे हैं है इसे कलीप आं हैंडल भार बोलते हैं और इस कलीप onwards आप एज़स्टि भी कर सकते हैं और इसकी प्राइजिंग आपको मिलती है मार्केट में आपको यह एजिली अगर आप बात करें तो ओनलाइन भी आपको 800-900-1000 रुपे तक मिल जाएगा और फिटिंग में आपके उपर है अगर आप खुद फिट कर ले तो वेलन गुड नहीं तो मार्किट से आप फिट करा सकते हैं तो हैंडल की बात होती है खतम अब बात करें अगर आपको बाइक कैसी बनानी है तो इस क्वालिटी का आपको पेंट जोब कराना पड़ेगा अपनी बाइक पर इसकी क्वालिटी देखे मैं आगे बाइक की पिक्स एड़ करूँगा कि बाइक जब मतलब तयार हो रही थी भी आपको जरूर सुनाओंगा तो इस चीज पीछे का आप यह मतलब देख सकते हैं कस्टम फेंटर होता है और यह लाइट्स भी जो इसमें लगाई गई है कस्टम लगाई गई है मैं उनको ओनर को सजेस्ट करूँगा कि यह सारी गार्ड हटा दे यह बाइक की लुक को ख इसमें नया लगाया गया जैसे कि आप देख सकते हैं विल्कुल क्लीन क्वालिटी है मतलब विल्कुल चमक रहा है तो आपको मार्केट में C200 की अगर हम बात करें तो इसका ओरिजिनल एक्जोस्ट आपको लगबग लगबग पंदरासो रुपे तक मिल जाना चाहिए और अगर आप सी प्रोजेक्ट वगएरा ऐसे इनके रैप्लिका एक्जोस्ट लगाते हैं तो वह आपको दो हजार या पंदरासो दो हजार में मिल जाएगा मैक्सिम्म पच्छी सो तीन हजार तक जाएगा पर उससे भी सांड बाइक की काफी अच्छी हो जाती है और जैसे सजार रुपे तक खर्चा करना पड़ सकता है आपकी सीटी अंड्रेड में अब बात करें इसके अलोई वील्स की अलोई वील्स यही डिजाइन नहीं ऐसे और भी डिजाइन मार्केट में अवेलेबल हैं सीटी अंड्रेड के लिए और अगर आप डैली से हैं तो करोल के बाइक ऐसी थी यह इसका जो बेस बहुत पुराना वेरियंट आई आपको 2045 में इस टाइप का वेरियंट आता था बिना अलोई वील्स के और यह कुछ इसकी ऐसी कंडिशन थी इसको पहले पूरा खोला गया है इसका फ्रेम तियार किया गया है क्योंकि चैसी काटके ही केस्टम के किरेसर वाला जो फ्रेम देखे है आप तेयार किया गया चैसी खोल के जितना हम पेंट करते था है उतना उसका पेंट लोंग लास्टिंग होता है और आप क्वाल्टी देख सकते है जज कर सकते है बिल्कूल यह इसका टैंक है, टैंक इसका स्टो की टैंक रहने वाला है, कोई इसमें टैंक की अप ग्रिडेशन नहीं है, गलोसी रेडिस पे पेंट किया गया है, टैंक पे, और चत्रपती शिवाजी जैसा कि आपको पता है, मार्श्टर स्टाइड में, उनको काफी पूझते हैं, या जैसा कि आपने देखा, और ऐसे जैसे आप मतलब बाइक में पैसा लगाते हैं, इन उने लाइट जैसे यह लाइट लगाई हुई है, यह लाइट आप मार्केट में आपको इजी ली, आठ शैसो साथ सू रुपे से स्टार्ट हो जाती है, डैली में तो, अगर मैं डैली की बात करें तो आपको यह डिजीटल मीटर, पंद्रासो रुपे से लेके दो हजार रुपे तक मिल जाता है, कहीं कहीं तीन हजार तक भी बिखता है, डिजीटल मीटर, होर्न में इसमें कुछ ऐसा अपग्रेड नहीं है, और बाइक की जो एक्जॉस्ट की साउंड है, वो आ इसी वजह से कर रही थी, कि डिसी पर कनेक्शन नहीं थे उसके, तो अगर वीडियो के आप एंड तक आ गए तो वीडियो सब्सक्राइब, तो लब वीडियो लाइक कर दो और चैनल सब्सक्राइब कर दो, और अभी मैं आपको एक्जॉस्ट की साउंड सुना हुआ, वीड झाल